एक गीत सौ अफसाने। रेडियो प्लेबैक इंडिया लेकर आता है हर हफ़्ते हिंदी फ़िल्मों के किसी एक गीत से जुड़े कुछ मज़ेदार किस्से, कुछ रोचक कहानियाँ। एक गीत सौ अफसाने।
Radio Playback India.
नमस्कार दोस्तों, एक गीत सौ अफसाने की एक और कड़ी के साथ हम फिर हाजिर हैं। फ़िल्म संगीत की रचना प्रक्रिया और विभिन्न पहलुओं से संबंधित रोचक प्रसंगों, दिलचस्प किस्सों और यादगार घटनाओं को समेटता है रेडियो प्लेबैक इंडिया का ये साप्ताहिक स्तंभ। आज हम आपके साथ हैं अपने 99th episode में। आज के अंक के लिए हमने चुना है वर्ष 1971 की चर्चित फ़िल्म गुड्डी का गीत, बोले रे पपीहरा। वाणी जयराम की आवाज़, गुलजार के बोल और वसंत देसाई का संगीत। फ़िल्म गुड्डी के लिए अभिनेत्री जया भादुड़ी, संगीतकार वसंत देसाई और पार्श्व गायिका वाणी जयराम का चुनाव ऋषि दा ने कैसे और क्यों किया? इस गीत की रिकॉर्डिंग होते ही वाणी जयराम को किस बात का आभास हो गया था? बचपन में बिनाका गीत माला सुनते समय अपनी माँ से कही हुई कौन सी बात 25 साल बाद सच हुई? फ़िल्म गुड्डी में वाणी जयराम के गाये किस गीत को लता जी के गाये एक पुराने गीत से रिप्लेस कर दिया गया? वाणी जयराम लता मंगेशकर के किस गीत की रिकॉर्डिंग पर उनसे मिली? जब वाणी जयराम लता मंगेशकर के घर गईं, तब लता जी ने उपहार स्वरूप उन्हें क्या दिया? ये सब कुछ आज के इस अंक में। शोध और आलेख सुजॉय चटर्जी का है और आज इसका वाचन कर रहे हैं मनुज मेहता।
बोले रे पपीहरा पपीहरा।
ऋषिकेश मुखर्जी की फ़िल्म गुड्डी प्रदर्शित हुई थी एक जनवरी 1971 के दिन। यह फ़िल्म अभिनेत्री जया भादुड़ी की पहली फ़िल्म के रूप में याद की जाती है। फ़िल्म की कहानी मज़ेदार थी। गुड्डी नाम की स्कूल जाने वाली लड़की को अभिनेता धर्मेंद्र से प्यार हो जाता है और उनसे वह शादी करना चाहती है। ऋषिदा के मन में शुरू शुरू में गुड्डी के चरित्र के लिए मौसमी चटर्जी थी, जो उनके मित्र, गायक और संगीतकार हेमंत कुमार की परिचित थी और जिन्होंने उन्हीं दिनों बांग्ला फ़िल्म बालिका वधु में शानदार अभिनय किया था। लेकिन जब जया भादुड़ी एफटीआईआई से उत्तीर्ण होकर निकली तो वो चर्चा में थी और ऋषिदा ने जैसे ही उन्हें देखा, उन्हें लगा कि जया भादुड़ी ही उनकी गुड्डी है।
आगे चलकर जया भादुड़ी और ऋषिकेश मुखर्जी ने बावर्ची, अभिमान और मिली जैसी उल्लेखनीय फ़िल्मों में एक साथ काम भी किया। उन दिनों अमिताभ बच्चन अमिताभ बच्चन नहीं बने थे। इसीलिए ऋषिदा ने उनका चुनाव किया गुड्डी के मंगेतर के चरित्र के लिए। लेकिन फ़िल्म की शूटिंग शुरू होते ही ऋषिदा समझ गए कि अमिताभ बच्चन की प्रतिभा अप्रतिम है और इस मामूली चरित्र के लिए उनका विशाल व्यक्तित्व फिट नहीं हो रहा। रातों रात ऋषिदा अमिताभ बच्चन की जगह ले आए बांग्ला के अभिनेता समीत भंज को और अमिताभ बच्चन के साथ आनंद फ़िल्म करने का निश्चय किया। कहा जाता है कि 16 वर्षीय गुड्डी की भूमिका निभा रही 22 वर्षीय जया भादुड़ी उस समय फ़िल्म के सेट पर सोफे के पीछे छुप गईं, जब वहाँ अभिनेता धर्मेंद्र पहुँचे, जो स्वयं के रूप में ही फ़िल्म में अतिथि कलाकार की भूमिका निभा रहे थे। अब आते हैं गुड्डी फ़िल्म के गीत संगीत पर। फ़िल्म की कहानी ही कुछ ऐसी थी कि रियल लाइफ और रियल लाइफ के बीच का अंतर सामने लाना था। वह इसलिए क्योंकि गुड्डी एक आम मध्यवर्गीय परिवार की स्कूल जाने वाली लड़की है और दूसरी तरफ़ है फ़िल्मों के महानायक धर्मेंद्र, जिनकी गुड्डी बहुत बड़ी फ़ैन है और जिनसे गुड्डी शादी भी करना चाहती है। ऐसे में गुड्डी के मध्यवर्गीय पारिवारिक पार्श्व और उसके किरदार को वास्तविकता प्रदान करने के लिए फ़िल्म के गीत संगीत में फिल्मीपन को कम करना बहुत आवश्यक था। कहने का अर्थ यह है कि फ़िल्म जगत के व्यावसायिक रूप से सफल संगीतकारों और जानी पहचानी आवाजों को दूर रखना ज़रूरी था। फ़िल्म की स्क्रिप्ट में तीन गीतों की गुंजाइश थी, जो गुड्डी गाती है। एक मध्यवर्गीय परिवार की सोलह साल की लड़की किस तरह के गीत गाएगी? यकीनन मध्यवर्गीय परिवार की लड़कियों को या तो शास्त्रीय संगीत की तालीम दी जाएगी या भजन गायन की। इसीलिए तय हुआ कि फ़िल्म में दो भजन और एक शास्त्रीय संगीत आधारित रचना रखी जाएगी। सारे पक्षों पर विचार विमर्श के बाद ऋषिदा ने फ़िल्म के संगीत का भार अत्यंत गुणी संगीतकार वसंत देसाई को सौंपने का निश्चय किया। वसंत देसाई के साथ यह उनकी पहली फ़िल्म थी।
फ़िल्म गुड्डी के उन गीतों को गाने के लिए नवोदित गायिका वाणी जयराम के चुनाव के पीछे भी तर्क यही था कि लता जी या आशा जी से जया भादुड़ी का प्लेबैक करवाए जाने पर वास्तविकता कम हो जाएगी, क्योंकि उनकी आवाज़ें प्रतिष्ठित फिल्मी आवाज़ें हैं। आम लड़की गुड्डी के लिए तो एक अनजानी सी आवाज़ चाहिए, जो नवोदित अभिनेत्री जया भादुड़ी की आवाज़ बन सके। अब वसंत देसाई साहब ने इस फ़िल्म के लिए वाणी जयराम का ही चुनाव क्यों किया? यह जानने के लिए वाणी जयराम जी के ही एक साक्षात्कार का सहारा हमने लिया है। श्रेया मोहन को दिए एक इंटरव्यू में वाणी जयराम बताती हैं कि वो एक चाइल्ड प्रोडिजी रही हैं। मात्र तीन वर्ष की आयु में ही वो रागों को पहचान लेती थी और बारह वर्ष की आयु तक पहुँचते पहुँचते वो तीन तीन घंटों के कर्नाटकी शास्त्रीय गायन के कॉन्सर्ट करने लगी थी। लेकिन अंतर मन में उनकी दिलचस्पी हिंदी फ़िल्म संगीत की तरफ़ अधिक थी। तमिलनाडु के वेल्लोर के एक रूढ़ीवादी परिवार में जन्मी वाणी जयराम की माँ चाहती थी कि वो शास्त्रीय संगीत को ही चुने, क्योंकि उनके परिवार में फिल्मी गायन को अच्छा नहीं माना जाता था। जब बुधवार को रेडियो सिलोन लगाकर वाणी अमीन सयानी के मशहूर प्रोग्राम बिनाका गीतमाला को सुनती तो वो अपनी माँ से कहती कि देखना, एक दिन इस प्रोग्राम में मेरा गाना भी बजेगा। और उनकी माँ जवाब देती कि पहले शादी करो, फिर अपने पति से कहना जो तुम्हें करना है। बचपन में कही हुई वाणी जयराम की बात सच साबित हुई, जब 1972 के बिनाका गीत माला के वार्षिक कार्यक्रम में फ़िल्म गुड्डी के बोले रे पपीहरा को इक्कीसवां पायदान मिला।
नित मन प्यासा नित मन तरसे। बोले रे पपी हरा बोले रे पपी हरा पपी हरा बोले रे पपी हरा।
25 वर्ष की आयु में वाणी का विवाह सितार वादक जयराम से संपन्न हुआ। दोनों संगीत के साधक होने की वजह से दोनों में ट्यूनिंग भी खूब जमी।
दोनों बंबई चले गए और वहाँ वाणी जयराम ने उस्ताद अब्दुल रहमान से हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायन की शिक्षा लेनी शुरू कर दी। उस्ताद अब्दुल रहमान साहब संगीतकार वसंत देसाई साहब के करीबी दोस्तों में से थे और रहमान साहब ने ही वसंत देसाई साहब को बताया कि एक दक्षिण भारतीय लड़की नई नई आई है जो अत्यंत प्रतिभाशील है। वर्ष 1970 में ही वसंत देसाई ने वाणी जयराम का ऑडिशन लिया। वाणी जयराम के पति ने ही वाणी की माँ को राजी किया अपनी बेटी को फ़िल्मों में गाने की अनुमति देने के लिए। वाणी जयराम कर्नाटकीय शास्त्रीय संगीत में तो पारंगत थी ही। रहमान साहब उन्हें हिंदुस्तानी संगीत की तालीम भी दे रहे थे। और अब वसंत देसाई साहब उन्हें फिल्मी गायन की बारीकियाँ सिखाने लगे। गुड्डी फ़िल्म के तीनों गीतों के लिए देसाई साहब ने वाणी जयराम को बड़ी मेहनत और लगन से तैयार किया और तीनों गीत पूरे परफेक्शन के साथ रिकॉर्ड भी हुए। उसी इंटरव्यू में वाणी जयराम ने बताया कि वह 22 दिसंबर 1970 का दिन था, जब वो बंबई के प्रभा देवी में पहली बार किसी रिकॉर्डिंग स्टूडियो के अंदर गईं अपने पहले फिल्मी गीत के लिए। फ़िल्म गुड्डी का वह पहला गीत था, हरिबिन कैसे जीऊं। यह एक मीरा भजन था, जिसे फ़िल्म में अंततः रखा ही नहीं गया। इस विषय पर हम थोड़ी देर में आपको बताएँगे। इस गीत के रिकॉर्ड होने के कुछ महीनों बाद फ़िल्म का दूसरा गीत हमको मन की शक्ति देना रिकॉर्ड हुआ, जो आगे चलकर देश भर के विद्यालयों में प्रार्थना गीत के रूप में काफ़ी प्रचलित हुआ। और उसके बाद 1971 की जुलाई में, यानी वर्षा ऋतु में, राग मियाँ मल्हार पर आधारित गीत बोले रे पपीहरा रिकॉर्ड हुआ। इस गीत की रिकॉर्डिंग के समाप्त होने पर वहाँ मौजूद लोगों ने तालियों के साथ उनका हौसला बढ़ाया और सबने उनसे कहा कि देखना यह गीत एक सदाबहार गीत बना रहेगा। बारिश की उस शाम को जब वाणी जयराम प्रभा देवी से निकल रही थीं, उन्हें यह एहसास होने लगा कि उस दिन से उनका जीवन बदल चुका है।
फ़िल्म गुड्डी के रिलीज़ होते ही जहाँ एक तरफ़ जया भादुड़ी चर्चा का विषय बन गई, वहीं दूसरी तरफ़ वाणी जयराम के गाए बोले रे पपीहरा गीत ने चारों तरफ़ धूम मचा दी। घर घर में वाणी जयराम का नाम और रेडियो पर उनका गाया यह गीत गूंजने लगा। इस गीत के लिए वाणी जयराम को पाँच पुरस्कार प्राप्त हुए, जिनमें हिंदी फ़िल्म में सर्वश्रेष्ठ शास्त्रीय संगीत आधारित रचना का तानसेन सम्मान और ऑल इंडिया सिनेगोर्स एसोसिएशन पुरस्कार शामिल हैं। केवल हिंदी फ़िल्म जगत में ही नहीं, बल्कि प्रादेशिक फ़िल्म जगत में भी उनकी खासी चर्चा होने लगी। खासतौर से दक्षिण के संगीतकार उनके लाइव परफॉर्मेंसेस में जाकर उनसे मिलने लगे और उनसे अपनी फ़िल्म में गीत गाने की रिक्वेस्ट करने लगे। अब हम आते हैं हरि बिन कैसे जीऊं गीत पर, जिसे फ़िल्म में जगह नहीं मिल पाई। दरअसल बात ऐसी थी कि यह गीत फ़िल्म में क्लाइमैक्स सीन में आता है। ऋषिदा को लगा कि क्लाइमैक्स के लिए यह गीत सटीक नहीं है। गीत के बोल और इसका संगीत क्लाइमैक्स को उबाऊ बना देगा। इसीलिए उन्होंने इस गीत को फ़िल्म से हटा दिया। लेकिन समस्या अब यह थी कि इसकी जगह कोई नया गीत अब एकदम से कैसे बने। फ़िल्म के क्लाइमेक्स में गीत की सिचुएशन कुछ ऐसी थी कि गुड्डी अपने जन्मदिन की पार्टी में नवीन का इंतज़ार कर रही है, जिसे आने में देर हो रही है। इसी सिचुएशन के लिए गुलजार साहब ने मीरा भजन सुझाया था, हरि बिन कैसे जीऊं। पर ऋषिदा द्वारा ऐन मौके पर इसे खारिज कर दिए जाने के बाद ऋषिदा ने ही तय किया कि वे बिमल रॉय की फ़िल्म मधुमती के लता जी के गाए गीत आजा रे परदेसी का इस्तेमाल यहाँ करेंगे, जिसका भाव सिचुएशन के भाव से मेल खाता है। किसी फ़िल्म में किसी अन्य फ़िल्म के गीत का प्रयोग करना एक नई बात थी। इसीलिए मधुमती फ़िल्म के गीत का प्रयोग करने से पहले सीन में एक संवाद डाला गया कि गुड्डी, कोई फ़िल्म का गाना गाओ, वरना लोग बोर हो जाएँगे। और तब गुड्डी गा उठती है, आजा रे परदेसी, मैं तो कब से खड़ी इस पार। लता जी के गाए मूल संस्करण का ही प्रयोग किया गया, जो थोड़ा अजीब भी लगा। अब जब लता जी का ज़िक्र छिड़ ही गया है तो आपको यह भी बता दें कि वाणी जयराम जी और लता जी के बीच का संबंध कैसा था।
लता जी के निधन की खबर सुनकर वाणी जयराम काफ़ी परेशान हो उठी थी। और क्यों ना हो, जिनके गाए गीतों को सुनकर बड़ी हुई हो और जिनके गाए गीत ही उनके संगीत जगत में आने का कारण बने हों। उस गायिका के निधन पर विचलित होना तो स्वाभाविक ही है। यूँ तो लता जी के गाए सारे गाने वाणी जी को पसंद थे, पर ओ सजना बरखा बाहर आई और प्यार किया तो डरना क्या, उनकी खासी पसंद थी। अपने कॉलेज के दिनों में वाणी जयराम लता जी के ही गाने फ़ंक्शंस में गाया करती थी। उनके फेसबुक पेज पर साल 2018 में वाणी जयराम ने लिखा था कि बचपन से ही वे रेडियो पर बजने वाले लता जी के तमाम गीतों को बड़े ध्यान से सुना करती थी। उनकी गायकी की बारीकियों को समझती थी। तभी से उनका सपना था कि बंबई की फ़िल्मों में गाने गाएँ और लता जी से आशीर्वाद लें। उनका पहला सपना तो फ़िल्म गुड्डी से पूरा हो गया और दूसरा सपना साकार करवाने में संगीतकार जयदेव जी ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। हुआ यूँ था कि जब फ़िल्म प्रेम पर्वत के प्रसिद्ध गीत ये दिल और उनकी निगाहों के साए की रिकॉर्डिंग हो रही थी, तब जयदेव जी ने वाणी जी को रिकॉर्डिंग में आने का न्योता दिया, ताकि वे लता जी से मिल सकें। वाणी ने पूरी रिकॉर्डिंग को करीब से देखा और उसके बाद लता जी के पैर छुए और उनका आशीर्वाद लिया। लता जी ने उन्हें अपने घर आने का निमंत्रण दिया। जब वाणी जी लता जी के पेडर रोड वाले घर पहुँची, तब लता जी ने उन्हें ढेर सारा आशीर्वाद तो दिया और उन्हें एक बनारसी सिल्क साड़ी भी उपहार स्वरूप दी। वाणी जयराम बताती हैं कि उन्हें इस बात का गर्व है कि वे लता जी के जीवन काल में पली बढ़ी और लता जी से कई बार मिलने का उन्हें सौभाग्य प्राप्त हुआ। अक्सर यह कहा जाता है कि लता जी और आशा जी की वजह से नई गायिकाएँ बंबई में अपने कदम नहीं जमा पाईं। सच्चाई यह है कि लता जी और आशा जी की आवाजों में ऐसी चमक है और उनकी गायकी इतनी पक्की कि हर निर्माता, हर डिस्ट्रीब्यूटर, हर संगीतकार अपने गाने इन्हीं से ही गवाना चाहते थे। अब इसके लिए किसे दोष दिया जाए? वाणी जयराम भी जल्दी ही यह बात समझ गई थी कि बंबई में उन्हें बी और सी ग्रेड फ़िल्मों में ही गाने के मौके मिल पाएँगे। इसीलिए उन्होंने दक्षिण की तरफ़ मुड़ने में ही अपनी भलाई समझी और उनका यह निर्णय लाभप्रद भी साबित हुआ।
उन्होंने दक्षिण में हज़ारों गीत गाए और एक अव्वल पार्श्व गायिका के रूप में स्थापित हुई। आज उनके इस दुनिया से चले जाने पर फ़िल्म संगीत के आकाश का एक चमकता सितारा डूब गया।
और यहाँ आकर पूरी होती है एक गीत सौ अफसाने की आज की कड़ी। आशा है आपको पसंद आई होगी। शोध और आलेख सुजॉय चटर्जी का था, वाचन स्वर मनुज मेहता का और प्रस्तुति संज्ञा टंडन की। तो अब आज के लिए दीजिए इजाज़त। अगले हफ़्ते फिर मिलेंगे एक और गीत की जानकारी के साथ। नमस्कार। एक गीत सौ अफसाने।
Radio Playback India.